दोस्तों क्या आप जानते हैं कि वकील काले रंग के ही कोट क्यों पहनते हैं यदि नहीं जानते तो जान लिजी अक्सार हम किसी नियाई धीस या वकील को देखते हैं तो वे काले रंग के कोट में ही देखने को मिलते हैं भारत में 1961 के अधिनियम के तहत वकीलों के लिए सफेद बैंडिटाई के साथ साथ काला कोट अनिवारिक कर दिया गया था यहां काला कोट नियाई के प्रती उनमें विश्वास जगाता है और उन्हें समाज के अंदर एक समान जनक स्वरूप परादान करता है काला रंग अधिकार और पावर बताते हैं और सफेद सट और सफेद बैंडिटाई सुधता का प्रतीक है काला रंग द्रिष्ट हीनता का प्रतीक माना जाता है और माना जाता है कि काले रंग का कोट पहन कर कोई भी वकील पक्षपात नहीं करता इसलिए वकील काले रंग का कोड पहनते हैं और यह भी कहा जाता है कि काले कोड की प्रथा इंगलेंड से आई है साल 1694 इसमी में ब्रिटेन की महरानी क्वीन मेरी को चेचक की वज़ा से मौत हो गई थी तब वहां के राजा विलियम्स ने सोक सभा में सभी वकील और नियाई धीसों को काले रंग के कपरे पहनने को कहा था और इस आदेश को रद नहीं किया गया तब से वकील काले रंग के कपरे ही पहनते हैं और भारत में अंगरेज कई सालों तक रहे थे और काला रंग वकील और नियाधीसों की लोगों और समाज के बीच एक अलग भजान बनता है इसलिए वकील काले रंग के कोट पहनते हैं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को कैसा लगा चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके जरूर बताएए